लालची लोमड़ी की कहानी में यह है कि एक बार की बात है, एक जंगल में एक चालाक लोमड़ी रहा करती थी। गर्मियों के दिन थे और वह भूख से परेशान होकर जंगल में भटक रही थी। बहुत देर जंगल में भटकने के बाद लोमड़े को एक खरगोश मिला, लेकिन खरगोश मिलने के बाद लोमड़ी ने खरगोश को खाने की बजाय उसे छोड़ दिया, क्योंकि वह इतना छोटा था कि उसे खा से खाने से लोमड़े का पेट कहाँ भरने वाला था। इसके बाद लोमड़ी आगे बढ़ी, फिर से जंगल में भटकने लगी। भूखी लोमड़ी को एक हिरण दिखा। हिरण को देखते ही लोमड़ी के मुंह में पानी आ गया। हिरण को पकड़ने के लिए उसके पीछे दौड़ने लगे। हिरण का पीछा किया, पर हिरण लोमड़ी की पकड़ में नहीं आया। अब लोमड़ी खाने की तलाश में बहुत ही थक चुकी थी। जब लोमड़ी के हाथ हिरण भी नहीं लगा।